कैसे हैं आप दोस्तों, मैं हूं कबीर। दोस्तों samsung का F15 5G आ गया। इसके बाद samsung ने एक और फ़ोन लॉन्च कर दिया सेम लुक में और सेम डिज़ाइन में, M15 5G, जो कि काफ़ी ज़बरदस्त फ़ोन है। दोनों फ़ोनों की प्राइसिंग के अंदर बहुत ही कम प्राइस का डिफरेंस है। चौदह हज़ार पाँच सौ रुपये का है F15 5G, six G B RAM और वन ट्वेंटी एट जी बी, और वहीं M15 5G का जो प्राइस है चौदह हज़ार आठ सौ रुपये। तो दोनों के प्राइसिंग में सिर्फ तीन सौ रुपये का फ़र्क है। देखेंगे तीन सौ रुपये के अंदर हमें क्या कुछ एक्स्ट्रा मिलता है इन फ़ोनों में। कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए दोस्तों वीडियो एंड तक देखिएगा और चैनल पर नए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि लेटेस्ट वीडियोस आप तक आती रहें। ओपन कर लेते हैं यहाँ पे M15 5G का बॉक्स। सबसे पहले यहाँ पे रखा मिलता है एक mini box SIM ejector tool के साथ। अंदर की साइड में कुछ यूजर मैनुअल पढ़ने के लिए एक केबल मिलती है type C to type C. उसके बाद दोस्तों हमें फ़ोन मिलता है, चार्जर इसके साथ नहीं दिया गया, वो अलग से खरीदना पड़ेगा। F15 5G के अंदर हमें सेम चीज़ें मिलती हैं। एक छोटा सा मिनी बॉक्स मिलता है सिम इजेक्टर टूल के साथ। अंदर की साइड पर कुछ यूज़र मैनुअल रखे हुए हैं। फिर रखी हुई एक cable type C to type C connectivity के साथ। चार्जर इसके साथ भी नहीं मिलता, वो अलग से लेना पड़ेगा। ये दोस्तों हमारा फ़ोन है, काफ़ी बढ़िया सी पैकिंग में रैप्ड है। डिज़ाइनिंग वगैरह की बात करें तो दोनों ही फ़ोनों के डिज़ाइनिंग यहाँ पे काफ़ी ज़बरदस्त है, लेकिन थोड़ा सा ज़्यादा शाइनी डिज़ाइन यहाँ पे F15 5G का दिया गया है। उसके अलावा दोनों के जो कैमरे मॉड्यूल है वो एक जैसे दिए गए, बैक पे तीन कैमरे दिए गए और एक फ्लैश लाइट दी गई है। तो कैमरे डिज़ाइनिंग के अंदर यहाँ पे हमें कोई फ़र्क देखने को नहीं मिलता। उसके अलावा यहाँ पे थोड़ा सा कलर वगैरह का डिफरेंस है। F15 थोड़ा सा ज़्यादा शाइन कर रहा है M15 के कंपेयर में। इसके अलावा दोस्तों वेट वगैरह की बात करूँ तो 217 ग्राम का वेट है हमारे दोनों ही फ़ोनों का। प्लास्टिक का बैक पे डिजाइनिंग दी गई है। यहाँ पे स्क्रैचेस वगैरह आने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा है। इनके बैक की डिजाइनिंग काफ़ी शाइनी सा डिजाइन है, तो इसलिए कवर वगैरह लगा के रखिएगा प्रोटेक्शन के लिए। उसके अलावा साइड थिकनेस वगैरह की बात करूँ तो 9.3 mm की साइड थिकनेस है। इन दोनों की दोस्तों इन हैंड फील ऐसी है कि थोड़ा सा लग रहा है हाथ के अंदर वेट पकड़ा हुआ है, तो वजन वगैरह थोड़ा सा ज़्यादा है ही इन फ़ोनों का। उसके अलावा ऑन कर लेते हैं हम अपने फ़ोन और देख लेते हैं कुछ इनके इंटरनल फीचर्स। तो ये दोस्तों दोनों ही फ़ोनों का यूज़र इंटरफेस है, ये एकदम सेम सा दिया गया है। यहाँ पे कोई भी चेंजेस हमें देखने को नहीं मिलेंगे। ऐप ड्रॉयर के अंदर सेम सी एप्लीकेशन डाल के दी गई है। यहाँ पे यूज़र इंटरफेस बिल्कुल सेम है, क्योंकि samsung के डिवाइस में ज़्यादा कुछ चेंज होता नहीं है। लेकिन इन दोनों के ऐप ड्रॉयर वगैरह और अपर मेन्यू वगैरह में तो बिल्कुल ऐसा लग रहा है कॉपी पेस्टिंग चल रही है। एकदम सेम सा एक्सपीरियंस मिलता है हमें दोनों फ़ोनों के यूज़र इंटरफेस के अंदर। इसके अलावा दोस्तों डिस्प्ले की बात करें तो यहाँ पे दोनों ही फ़ोनों के अंदर नॉच वाला डिज़ाइन दिया गया है और काफ़ी मोटे मोटे बेजल्स दिए गए हैं और नीचे की जो चिन वगैरह वो भी काफ़ी मोटी दी गई है। तो दोस्तों दोनों ही ये बिल्कुल लेटेस्ट फ़ोन है। यहाँ पे samsung को चाहिए था कम से कम F15 में ये गलती करने के बाद M15 में नहीं करनी चाहिए थी। इसके अंदर ये बेजल्स और नॉच वाला डिज़ाइन हटा देना चाहिए था। मैं आपको पिक्चर क्वालिटी दिखाता हूँ। ये M15 5G की पिक्चर क्वालिटी है, कलर्स वगैरह काफ़ी बढ़िया है और यहाँ पे ब्राइटनेस वगैरह काफ़ी अच्छी है। सुपर amoled display है, 6.5 इंच का इसका डिस्प्ले साइज है। उसके अलावा फुल एच डी प्लस ये फ़ोन सपोर्ट करता है। पी पी I मिलेंगे हमें यहाँ पे 396। ओवरऑल जो इसका व्यूइंग एक्सपीरियंस है वो बहुत ही ज़बरदस्त है। अगर आप इसमें डे लाइट में या फिर नाइट में मूवीज़ वगैरह देखेंगे तो आपको कलर्स वगैरह बहुत ही बढ़िया मिलेंगे। इसके अलावा जो samsung का F15 5G है उसके अंदर भी यहाँ पे हमें कलर्स वगैरह काफ़ी बढ़िया मिलते हैं। इसके अंदर भी आपको सुपर एमोलेड स्क्रीन मिलेगी जिसकी ब्राइटनेस वगैरह काफ़ी बढ़िया होती है, कलर्स वगैरह भी काफ़ी अच्छे हैं। फुल एच डी प्लस ये भी सपोर्ट करता है। 6.5 इंच का इसका भी डिस्प्ले साइज है। पी पी I दोस्तों इसमें भी हमें 396 ही मिलेंगे।
तो यहाँ पे दोनों ही फ़ोनों के अंदर डिस्प्ले क्वालिटी से लेके यहाँ पे डिस्प्ले डिज़ाइनिंग तक एकदम बिल्कुल सेम दी गई है, कोई भी डिफरेंस नहीं दिया गया क्लियरिटी वगैरह में भी, और आपको दोनों ही डिस्प्ले काफ़ी ब्राइट मिलेंगी। यहाँ पर रिफ्रेश रेट की बात करूँ तो 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट है। पंद्रह हज़ार रुपये की रेंज में एक स्मार्टफोन के अंदर, वो भी एंड्रॉइड, तो 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट नहीं होना चाहिए था, थोड़ा ज़्यादा होना चाहिए था। लेकिन यहाँ पे हमें M15 5G और F15 5G यानी कि दोनों ही हैंडसेट के अंदर 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिलेगा। तो यहाँ पर samsung को अपग्रेड की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है रिफ्रेश रेट के अंदर, कम से कम एक नया फ़ोन लॉन्च कर दिया तो रिफ्रेश रेट तो बेहतर देना ही चाहिए था। दोस्तों काफ़ी सारी गलतियाँ जो डिस्प्ले के अंदर samsung के F15 5G में थी, वही हमें M15 5G में भी देखने को मिली। अपडेट फिजिकली लुक की बात करें तो नीचे की तरफ मिलेंगे स्पीकर, टाइप सी पोर्ट, एक माइक और थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक। ऊपर की साइड में मिलेगा एक नॉइस कैंसिलेशन माइक और राइट साइड में मिलेंगे on off button, fingerprint sensor और वॉल्यूम कंट्रोल कीज़। जो इनके फिंगरप्रिंट सेंसर उनकी स्पीड वगैरह भी सेम है दोस्तों। लेफ्ट साइड में मिलेगा सिम लगाने का स्पेस, ये है इनकी सिम ट्रे। दो सिम के साथ एक मेमोरी कार्ड नहीं लगा सकते, दोनों ही फ़ोन हाइब्रिड है। उसके अलावा दोस्तों इंटरनल स्टोरेज वगैरह जो हमें मिलेगी one twenty eight G B मिलेगी। यहाँ पे डिटेक्शन वगैरह भी लगभग एक जैसे किए गए हैं, twenty point nine G B लगभग इक्कीस जी बी के आसपास कट के मिलेंगे एक सौ अट्ठाईस जी बी में से। तो यहाँ पे यूज़ करने के लिए स्टोरेज वगैरह जो है दोनों फ़ोनों में एक जैसी मिलेगी। रैम हमें सिक्स जी बी मिलेगी एम फिफ्टीन में भी और एफ फिफ्टीन में भी, और यहाँ पे रैम एक्सपेंड भी कर सकते हैं। तो यानी कि टोटल रैम की जो परफॉर्मेंस मिल जाएगी हमें दोनों फ़ोनों के अंदर ट्वेल्व जी बी की मिल जाएगी। सॉफ्टवेयर की बात करें तो दोस्तों एंड्रॉइड का बिल्कुल लेटेस्ट वर्जन मिलेगा हमें दोनों फ़ोनों में फोर्टीन। इसके अलावा फोर्थ जनरेशन के ओ एस अपग्रेड मिलेंगे और फाइव ईयर्स के सिक्योरिटी अपडेट्स। तो सॉफ्टवेयर वगैरह में तो दोनों फ़ोन काफ़ी बढ़िया हैं और परफॉर्मेंस वगैरह की बात करूँ तो वो भी दोनों फ़ोनों की यहाँ पे काफ़ी सेम सी है। जो एप्लीकेशंस वगैरह हम ओपन करके देखेंगे वो भी लगभग सेम से टाइम में यहाँ पे ओपन हो रही हैं। काफ़ी सारी एप्लीकेशंस मैंने यहाँ पे ओपन करी। प्रोसेसर वगैरह की बात करें तो डायमेंसिटी का sixty one hundred plus six N M के प्रोसेसर है यहाँ पे M fifteen five G में भी और F fifteen five G में भी। तो यहाँ पे प्रोसेसर में तो कॉपी पेस्टिंग का काम किया गया, लेकिन जो परफॉर्मेंस है यहाँ पे मीडियाटेक के डायमेंसिटी सिक्सटी वन हंड्रेड प्लस की, वो प्रोसेसर की स्पीड वगैरह काफ़ी बढ़िया है। आप किसी भी फ़ोन में देखें, चाहे एम फिफ्टीन में देखें या एफ फिफ्टीन में, आपको दोनों ही फ़ोनों में एक गेमिंग परफॉर्मेंस मिलने वाली है। और अगर आप जनरल यूज़ कर रहे हैं उस हिसाब से भी दोनों फ़ोनों में काफ़ी बढ़िया। इस प्राइस रेंज के अंदर वैसे जो samsung की प्रीवियस सीरीज है जैसे एम फोर्टीन वगैरह, उसके अंदर यहाँ पे एक्सनॉस का प्रोसेसर यूज़ होता था, लेकिन इस बार samsung ने यहाँ पे मीडियाटेक का प्रोसेसर यूज़ किया। तो उम्मीद है दोस्तों इस बार जो samsung के मिड रेंज के फ़ोन है इनके अंदर हैंग या लैग वगैरह का इशू नहीं आएगा, जो यूजुअली इस रेंज के अंदर आता ही था। पंद्रह हज़ार रुपये की रेंज के अंदर सबको पता है samsung के फ़ोन बहुत ही ज़्यादा हैंग करते थे, लेकिन इस बार थोड़ा सा प्रोसेसर वगैरह में इंप्रूवमेंट की गई है, तो उम्मीद है कि इस बार ये बिल्कुल परफेक्टली वर्क करेंगे। Battery वगैरह की बात करें तो सिक्स थाउजेंड एम एच की Battery यहाँ पे एम फिफ्टीन में भी और एफ फिफ्टीन में भी। यहाँ पे चार्जर 25 वाट का fast charging सपोर्ट करते हैं, लेकिन यहाँ पे चार्जर साथ में नहीं मिलता, वो आपको अलग से खरीदना पड़ेगा। लगभग चौदह पंद्रह सौ रुपये इसकी कॉस्ट है, तो आपके फ़ोन के अंदर ये कॉस्ट भी ऐड करनी पड़ेगी जब आप फ़ोन लें। कैमरे की बात करें तो दोनों ही फ़ोनों के बैक पे हमें तीन तीन कैमरे देखने को मिलेंगे। यहाँ पे main camera M fifteen five G मिलेगा फिफ्टी मेगा पिक्सल का, फाइव मेगा पिक्सल का अल्ट्रा वाइड और टू मेगा पिक्सल का मैक्रो। फ्रंट कैमरे की बात करें तो हमें मिलेगा थर्टीन मेगा पिक्सल का। वहीं F fifteen five G के अंदर भी सेम कैमरा मिलेगा, फिफ्टी मेगा पिक्सल का मेन कैमरा, फाइव मेगा पिक्सल का अल्ट्रा वाइड और टू मेगा पिक्सल का मैक्रो। और फ्रंट कैमरा इसके अंदर भी हमें थर्टीन मेगा पिक्सल देखने को मिलेगा।
ये दोस्तों दोनों ही फ़ोनों की पिक्चर क्वालिटी और यहाँ पे कैमरे के अंदर ऑप्शंस वगैरह हैं, जैसे फ़ोटो मोड, वीडियो मोड वगैरह के भी ऑप्शन है। तो यहाँ पे सारे ऑप्शन एक जैसे हैं दोनों फ़ोनों के अंदर। उसके अलावा ये है दोस्तों इन दोनों फ़ोनों की पिक्चर क्वालिटी। तो यहाँ पे तो मुझे कोई फ़र्क देखने को नहीं मिला इनके फ़ोटोज़ में भी और इनके कैमरे के ऑप्शंस में भी। यहाँ पे लगभग सब कुछ एक जैसा ही है। क्लियरिटी वगैरह भी दोनों फ़ोनों की वैसे काफ़ी बढ़िया है, लेकिन इन दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है, दोनों एक जैसे ही। अगर आप कैमरे के लिए फ़ोन ले रहे हैं तो ये दोनों फ़ोनों में से कोई भी फ़ोन देख लें, और अगर आपको इनकी पिक्चर क्वालिटी में कोई डिफरेंस लगा तो मुझे कमेंट करके बता दें, क्योंकि मुझे तो कोई भी डिफरेंस देखने को नहीं मिला। ओवरऑल दोस्तों इन दोनों फ़ोनों के अंदर यहाँ पे एफ फिफ्टीन पहले लॉन्च किया था samsung ने और वहीं पे एम फिफ्टीन इसके बाद लॉन्च किया। तो एफ फिफ्टीन के अंदर जो कमियां थीं, जैसे इसका डिज़ाइन डिस्प्ले का, उसके अलावा इसका वेट और चार्जर नहीं देना, तो सारी चीज़ें samsung ने यहाँ पे मेंटेन करी है एम फिफ्टीन के अंदर भी, यानी कि कुछ भी इंप्रूवमेंट नहीं की। samsung को चाहिए था जब एक लेटेस्ट डिवाइस लॉन्च कर रही है तो थोड़ी सी पुराने डिवाइस की जो कमी है वो हटा दे, जैसे कि चार्जर वगैरह दे दे। उसके अलावा एप्पल पे ये पूरा कॉपी चल रहा है samsung का इस वक्त पैटर्न, एप्पल ने यहाँ चार्जर हटा दिया तो samsung ने भी हटा दिया, और यहाँ पे अपने डिवाइस को भी कॉपी कर रहे हैं, यानी कि दूसरी कंपनियों को तो कॉपी कर ही रहे हैं, उसके अलावा अपने डिवाइसेस को भी कॉपी कर रहे हैं। मुझे समझ में नहीं आया कि एम फिफ्टीन लॉन्च करने का ये क्या रीज़न रहा या क्या कुछ samsung साबित करना चाहता था, क्योंकि एक तो तीन सौ रुपये महंगा भी है ये, और उसके अलावा इसके अंदर कुछ भी ऐसा इंप्रूवमेंट नहीं की गई जो एफ फिफ्टीन में ना हो। वैसे तो इन दोनों में से कोई फ़ोन मुझे लेने लायक नहीं लगा, लेकिन अगर आप इन दोनों में से कोई एक फ़ोन लेना चाहते हैं तो आप सिर्फ दो चीज़ों का ध्यान रखें। सबसे पहला तो इनका कलर आपको कौन से फ़ोन का ज़्यादा अच्छा लग रहा है आप वो देखें, कलर के हिसाब से डिसीजन लें, और दूसरा प्राइस के हिसाब से डिसीजन लें कि कौन सा फ़ोन आपको ज़्यादा सस्ता मिल रहा है, एम फिफ्टीन या एफ फिफ्टीन। तो दोनों में से जो भी आपको सस्ता ज़्यादा मिले वो ले लें, क्योंकि इन दोनों में कोई भी डिफरेंस नहीं है, कॉपी पेस्टिंग का कम हुआ है। आप एफ फिफ्टीन लें या एम फिफ्टीन लें, एक ही बात है। तो दोस्तों ओवरऑल आपको ये फ़ोन कैसे लगे, samsung ने क्या करा, आपको कुछ समझ में आया तो मुझे भी बताइएगा कमेंट करके। वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि लेटेस्ट वीडियोज़ आप तक आती रहें। उसके अलावा आप इनका कंपैरिजन किसी अदर फ़ोन से देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा। मैं मिलता हूं दोस्तों आपसे अगली वीडियो में अगली अनबॉक्सिंग या कंपैरिजन के साथ।